अगर आपका मन बार बार यही कहता है कि मेरे से ब्रह्मचर्य नहीं होगा, रहा नहीं जाता है, मुझे अब करना ही पड़ेगा, ये बोलकर कुछ लोग गलती कर भी देते हैं। कुछ दिन सब कुछ सही चलता है, लेकिन फिर वही गलती हो जाती है। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में आपको ब्रह्मचर्य की ऐसी शक्ति का पता चलने वाला है, जिसके बाद दो चीज़ें हो सकती हैं। इसे सुनने के बाद या तो आप अखंड ब्रह्मचारी बनने की राह पर चल पड़ोगे, नहीं तो 25 साल या शादी तक तो आप ज़रूर ब्रह्मचर्य का पालन कर ही लोगे। लेकिन उन फायदों को जानने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी बात आपसे कहता हूँ। देखो, कुछ लोग ये मानते हैं कि अश्लील वीडियो देखना हेल्दी है, जस्टिफाई करेंगे कि इससे मन रिलैक्स होता है, या ब्रह्मचर्य तो बुढ़ापे के लिए है, एनर्जी बचाएँगे तो गर्मी बढ़ जाएगी, सर फट जाएगा या फिर प्रोस्टेट कैंसर के साथ इसे जोड़ देंगे। पर जब आप इनसे पूछोगे कि ये सब जानकारी कैसे मिली, तो वो कहेंगे किसी एक आर्टिकल में कभी हमने देखा था। लेकिन हमें इस बात को समझना है कि जो रिसर्च की बात होती है आर्टिकल में, वो समय समय के साथ चेंज होते रहती है। जो चीज़ आज उसमें बुरी बताई गई है, कल अच्छी होगी। देसी घी के मामले में भी ऐसे आर्टिकल छपते थे। तो हमें सिर्फ़ अपने आप से पूछना है, क्या हमें कोई एक फ़ायदा भी मिलता है अश्लील चीज़ें देखकर, गलत काम करने से? एक भी नहीं। तो कोई कारण मत खोजो अश्लीलता में वापस जाने के लिए। और जो ब्रह्मचर्य के बेनिफिट्स आपको मिलेंगे, इतने वो खास हैं कि इनमें से एक भी आप हाथ से नहीं जाने दोगे। सबसे पहला फ़ायदा, आपके भीतर का स्ट्रॉन्ग मैस्कुलिन इंसान जाग जाता है, जिसे किसी भी चीज़ की लत नहीं है, जिसके अंदर कॉन्फिडेंस, एनर्जी और कभी ना खत्म होने वाला मोटिवेशन है, जो अगर एक दिन भी काम ना करे तो उसे चैन नहीं मिलता। ये चीज़ें पहले भी आपके पास थी। अब देखना क्लास फाइव सिक्स में लड़कों की एनर्जी जैसी होती है, वैसा क्लास इलेवन में नहीं रहती। दोनों एक ही इंसान है मगर, पर जैसे उन्होंने रोज अश्लीलता देखनी शुरू की, उन्होंने अपनी शक्ति को खो दिया। लेकिन जब आप ब्रह्मचर्य पालन करते हैं तो आपका ब्रेन रिवायर होता है, डोपामिन सेंसिटिविटी वापस से संतुलित होती है। अगर ये ना करे तो किसी भी काम में सफलता मिल ही नहीं सकती। दूसरा फ़ायदा, किसी भी विषय को समझने की क्षमता बढ़ जाएगी। देखिए, ब्रह्मचर्य में रहने का मतलब है आप मानसिक तौर पे मज़बूत हो रहे हैं। पहले की तरह डोपामिन कम ज़्यादा नहीं होता रहता दिन भर। आप देखेंगे उसी काम में मन लगना शुरू हो जाएगा जिसमें पहले नहीं लगता था। ये मंत्र है कि एनर्जी को सही जगह लगा दें, इससे पहले कि वो गलत दिशा में चली जाए। अगली बार जब भी ब्रह्मचर्य नष्ट करने का मन करे, पहले पुशअप लगाएँ, फिर ठंडे पानी से हाथ पैर धो लें। ट्रस्ट मी, आप बहुत ऊर्जावान फील करेंगे। फ़ायदा नंबर तीन, आपकी जीवनी शक्ति बढ़ेगी। सोचो इसी ऊर्जा से ही शरीर का निर्माण होता है। एक नया इंसान इस धरती पर आ सकता है तो इसमें कितनी ताकत छिपी है। 99% मर्द आज के समय में कमज़ोर इसलिए हो चुके हैं क्योंकि वो अपनी फीलिंग्स के हिसाब से चलते हैं। जब जो मन में आया, कर दिया। लेकिन ध्यान रखना, अगर इमोशंस पे कंट्रोल ना कर पाए तो अंदर से खोखले हो जाओगे। तो ब्रह्मचर्य का डिसिप्लिन आपको एक बड़ा एडवांटेज दे देगा उन लोगों पर जो काम वासना में बिल्कुल खो गए हैं। चौथा बेनिफिट, आध्यात्मिक प्रगति, जो सात्विकता से आती है। आपका मन एक योगी की तरह होता है जो हर परिस्थिति में खुद को शांत रख सकता है। आपको खुश रहने के लिए बाहर से किसी लोग या वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ती। ज़िंदगी का असली मकसद समझ में आने लगता है। और पांचवा फ़ायदा, आपके पास गलत लोग या चीज़ों के लिए कोई वक्त नहीं रहता, तो आप इस टाइम को भी सही जगह पर लगा पाते हैं। और देखिए, जो व्यक्ति अपने समय का सही इस्तेमाल कर लेता है, उसे वो मिल सकता है जो वो हमेशा से चाहता है। मित्र, ब्रह्मचर्य को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं तो ये है आपके भाई का पेज।
टेलीग्राम पर भी आइए, साथ मिलकर हम लोग ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे। शेयर कीजिए इस वीडियो को एक ऐसे इंसान के साथ जिन्हें दिन रात गलत वीडियोस देखने की आदत लग चुकी है। ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।